सांप का जिक्र आते ही लोगों के मन में डर बैठ जाता है, लेकिन सांप किसानों और आम लोगों का मित्र है। गोंदिया जिले में खेतों में सांप मिलने की घटनाएं हमेशा होती रहती है। इस सांप के कारण कई बार किसानों को अपनी जान भी गंवानी पड़ती है। लेकिन कई समझदार किसान महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जब उन्हें सांप दिखता है तो वे सपेरे को बुलाते हैं और सांप को सुरक्षित स्थान पर छोड़ देते हैं। ऐसी एक घटना गोंदिया जिले के देवरी तालुका के चिंचवाड़ा में हुई है। एक किसान को अपने खेत में एक दुर्लभ सांप रसेल वाइपर मिला। तभी इन किसानों ने सर्प मित्रों को इस बारे में जानकारी दी। सपेरा तुरंत खेत में पहुंचा और सांप को बचाया और उसे एक सुनसान जगह पर छोड़ दिया। रसेल वाइपर एक दुर्लभ सांप है जिसके काटने से इंसान का शरीर खराब हो जाता है और धीरे-धीरे मर जाता है। जहां कई लोग सांप के काटने से अपनी जान गंवा चुके हैं और शारीरिक रूप से विकलांग हो चुके हैं। वहीं सांप के बारे में जानकारी मिलने के बाद एक सांप प्रेमी ने सांप को बचाया और दोनों सांपों को एक दुर्लभ जंगल में उनके प्राकृतिक आवास में छोड़ दिया।
वहाँ फ़ोन आया कि चीचेवाड़ा करके गांव है हमारे देवरी के पास में ही, तीन चार किलोमीटर, तो वहाँ पर दो रसल वाइपर जाति के सांप हैं और वो अपनी क्रीड़ा में लीन थे जब हम आए तो, और काफ़ी जहरीले सांप होते हैं वो। उनके काटने से जो अंग होता है वो लगभग सड़ने लगता है, तो काफ़ी खतरनाक जहर होता है इनका, न्यूरोटॉक्सिन। तो दो सांप थे, तो दोनों हमने रेस्क्यू किया आज। आ, ये इनका सीजन होता है तो ये फिर काम क्रीड़ा में व्यस्त होते हैं। उस दौरान खेतों के मालिक को इनका वो जोड़ा दिखा, उन्होंने हमको कॉल किया और काफ़ी देर से था, चार पाँच घंटे हो गए थे मेरे ख्याल। मादा होगी कम से कम पाँच फीट के आसपास होगी, चार फीट, और नर जो था वो छोटा था, लगभग तीन साढ़े तीन फीट का। तो अच्छा जहरीले सांप होते हैं, काफ़ी ख़तरनाक होते हैं। मैं इसको ले जाकर अभी वन विभाग के सुपुर्द करूंगा, उसके बाद कल वो शायद सवेरे जाकर इसको जंगल में छोड़ देंगे।
INBCN NEWS के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।